सुशान सिंग राजपूत की मौत ने हम सब को जिन जोड के रख दिया है मगर कुछ लोग जो इस चीज में माहिद है कि कैसे पैलर नेरेटिव चलाना है वो इस तरह से चला रहे हैं कि हाँ जिनका दिमाग कमजोर होता है वो यह दिप्रेशन में आते हैं जो बंदेने स्टानफोर्ड की स्कॉलर्शी वो रैंक होलर है इस एंट्रेंस और एंजिनेरी उसका दिमाग कमजोर कैसे हो सकता है अगर आप देखें उनके कुछ लास्ट पोस्ट क्लियरली कह रहे हैं कि लोगों को बैक करें कि प्लीज मेरी विल में देखो मेरे कोई गौडफादर नहीं है मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंडस्ट्री से अपने इंट्रव्यू में वो जाहिर कर रहे हैं कि मुझे क्यों नहीं इंडस्ट्री अपनाती है I feel like a leftover तो क्या इसमें इस हाथ से की कोई बुनियाद नहीं है किस तरह से अगर किसी और स्टार कीड ने इस तरह से छे साथ के साल के स्पैन में काय पोचे जैसे उनको कोई डेब्यू की कोई अग्नॉलिश्मेंट कोई अवर्ड नहीं मिला मैं जो खुद फिल्में डारेक्ट करती हूं उनको फ्लॉप बोशित करते हैं मुझे जेल में डाले की कोशिश की गई और मुझे इनके जो चम्चे जर्नलिस्ट है वो शुषान जैसे लोगों पे जो ब्लाइंड आइटम्स लिखते हैं कि वो साइकॉटिक है नूरॉटिक है अडिक्ट है संजदत की अडिक्शन तो आपको बहुत क्यूट लगती है वो लोग मुझे मेसेज करते हैं कि तुम्हारा बहुत डिफिकल्ट आइम है तुम ऐसा वैसा स्टेप मत उठाले ना ऐसा क्यों कहते है मुझे ये क्यों मेरे दिमाग में डालना चाते है कि आप सुसाइट कर लीजे तो ये सुसाइट थी कि ये प्लाइंड मर्डर था लेकिन शुषांग के गलती यह है कि वो उनकी बात मान गया उन्होंने कहा तुम वर्फलेस हो वो मान गया उसने वो चाहते ही ये है कि वो इतिहास लिखे और ये लिखे के शुषांथ कमजोर दिमाग का था वो ये नहीं बताएंगे के कैसा चाही क्या है तो हमें ये डिसाइट करना है कि हुव राइट थे हिस्ट्री वे विल डिसाइट आट